कि नमस्कार मैं तुक्सिदाश विश्व कर्मा आपका स्वागत करता हूं मेरे यूटूब चैनल माइनिंग क्लास्वांग तुक्सिदाश विश्व कर्मा मैं साथियों हम लोगपिछले पांत व्डियों में हम लोग देख रहे हैं माइनिंग के समंध में और एस्वास्टिंग बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और उसले सम्सिव व्युक्क बारे में आश्टियetteश विश्वीट परिख्षाओं में तो उपयोगी हैं ही और साथ यह अन्य परिख्षाओं में भी जो पढ़ने वाले स्कूल कालेज में पढ़ने वाले बच्चों के भी बहुत काम आ रहे हैं और उनका मझे बहुत प्तिसाद मिल रहा है इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं और इस साथ परिंग से संबंदित चैप्टर जो हमारा चैप्टर है उस वह उसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं आए है अगाइन चैप्टर मैंस रेगृशन वन शिक्टी शिक्टि इसमें यह ब्लस्ट्र के नाम से रगलिशन है और आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और इसको वी देखिंगे इसके कंटेंट क्या है इस अंग्रेजिय में स्लाइड है और हिंदिय में आपको में कंटेंट समझा रहा हूं इससे दोनों लेंग्वेज के जानने वालों के लिए सुझा रहेगी और वो अच्छे से समझ सकेंगे इसका पहला पाइडिया है कि प्राइमिंग कार्डिज बनाने या भारत को बनाने और चार्जिंग करने और स्टेमिंग करने का कारे एक सप्छम व्यक्ति के निजी सुपर वीजन में या निरिक्षण में ही किया जाएगा एव ऐसे सप्छम व्यक्ति को इन रेगुलेशन में ब्लास्टर के नाम से परिभासित क्या जाएगा जाना जाएगा ब्लास्टर स्वयम ही ब्लास्टिंग करेंगे या दगानी करेंगे या विस्फोटन करेंगे यह इस रेगुलेशन का बहुत ही इंपॉर्टन पाइंट है इसको आप बहुत ध्यान से समझ लीजे कि क्या क्या इसके कंटेंट है और क्या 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 इस पर इस्ट्रेस दिया गया है आप अच्छे समझ दीजिए प्रैमी कार्डिज बनाना थर्सानी करना और ब्लाश्टिंग करना और यह सब कार एक नीजी सुपर विजयन में होगा और ब्लाश्टिंग जो ब्लाश्टर है वो खुद करें इसमें इस पर बहुत स्ट्रेश दिये गया है इसका दूसरे पाइंट है कि आप वाले क्रिकरसन होगे ब्लाश्टर के कोई भी व्यक्ति ब्लाश्टर के कार के लिए तब तक नियुक्त नहीं किया जाएगा जब तक उसने मैनेजर ओवर्में मैंट या ब्लाश्टर की परिश्चा पास करके उप्रोक्त प्राणपत्र प्राप्त ना कर लिया हो इसका तिस्रा पाइंट है यह अंडरवांड माइन या उसके डिस्ट्रिक्ट या उसके किसी हिस्से में अगर किसी कामपुटेंट परसन के या सक्षम व्यक्ति को के निग्रानी में अगर तीस व्यक्ति कार कर रहे हैं तीस या उससे अधिक व्यक्ति कार कर रहे हैं और व्यक्ति रेग्लोशन 116 के हिसाफ से यह सोला की पूर्ति के लिए नियुक्त किया गया हो ऐसे व्यक्ति को कि साथ में ब्लाश्टर के ड्यूटी नहीं कर सकेंगे या नहीं इसको कार के लिए नहीं लगा जाएगा इसमें क्लियर है कि रेग्लोशन 116 के अंतरकत जिसके एक काम्पुटेंट परसन को लगाया गया है जिसके अंतर में 30 या उससे अधिक आदमी कार कर रहे हैं और उसे ब्लाश्टर का काम अलग से या नहीं दिया जाएगा इसका चौता पैंट यह है ऐसे व्यक्ति जिसका वेतन साड्स को या बारुद को ब्लाश्ट करने से तोड़े गए पत्थर मिनरल मलमा या डेवरिस की मात्रा के आधार पर निरंतित होता है या निर्धारित होता है को ब्लाश्टर के कारी के लिए नियुक्त नहीं किया जाएगा इसका पांचों पैंट यह है खान का मैनेजर लिखित आगे जिसमें उनके द्वारा लगाई गई शर्तों और इस्थितियों के बावजूद असी से अधिक नहीं होगा अगर वह अधिक से ब्लाश्टिंग कर रहा है यह अधिक साट पारिंग कर रहा है तब अगर सौर्ट्स को इगनाइटर कार्ड के द्वारा ब्लाश्ट किया जा रहा है तो उस कंडिशन में यह उस इस्थिति में पचास से अधिक नहीं होगी ततर उप्रोक्त संख्या का निधर्ण अगली स्रेट में बताया जा रहा है उस संख्या उस इस्थितियों के अधार पर भी होगा विश्ली स्रेट में हमने देखा कि स्रेट के संख्या को प्रहुद करने वाले पाइंट कौन से हैं वे पाइंट इस पकार है इसका पहला पाइंट यह है रेगुलियोशन में वर्नित सभी प्रावधानों का पालन करते हुए बारुत को बनाने से लेकर ब्लास्टिंग या फायर करने के लिए लगने वाला मानक समय के आधार पर दूसरा बन्ड यह है ब्लास्टर को ब्लास्टिंग करने के लिए एक हिस्थान से दूसरे हिस्थान तक या एक फेस्थ से दूसरे फेस्थ तक जाने में और आने में लगने वाला समय भी कंसीडर किया जाएगा तीसरा पंड़ी ब्लास्टर को उप्लम्थ कराए गए सहायकों की संख्या जो उनके काम को आसान बनाने के लिए उप्लम्थ कराए गए हैं के आधार पर भी उनको कितने सौट्स को ब्लास्ट करना है का निर्धारन किया जाएगा यह पैंट्स यह जो बाते हैं यह भी उस बात को प्रहाइद करें चोधा पैंट्स यह है ब्लास्टर को ब्लास्टिंग करने के अलावा रेगलोशन में वार्नित यह बताई गई वेधानी ड्यूटी के अलावा कोई अन्यकार जो उन्हें सोपा गया है उसके आधार पर भी एक शिट में उनके द्वारा लास्ट किये जाने वारे सौट्च की संठ्या ने धारित की जाईए परन्तु रिजनल इंस्पेक्टर अपमाईस चाहें तो अपने लिखित आदेश में खान के मैनेजर को इन रेगुलेशन के सब रेगुलेशन या उपबंदों में बताये गए अधिक्तम सौट्स से अलग अधिक्तम सौट्स की संठ्या मिरधारित करने की अनमती दे सकते हैं अधिक्तम फिक्ष किये एक सौट्स और ब्लास्टर को इसू किये गए जिटरंटर की संठ्या उसकी सिट उभर में उसके पास या उसके कबजे में पाये जाने वाले जिटरंटर इस रेवलूर्शन में बताए गए उप्भंद या सब्रेविशन पांच में बताए गई संठ्या या करीप पिछला श्रयर्शन पांच में बताए गए संठ्या से अधिक नहीं होगी यह चटर्भा पाइंट एक उसके पहले वाले पाइंट था पांच वा उसमें बताए गए संठ्या से अधिक नहीं होगी। यानि उनके पजेशन में भी जो मेंग्जियों जो डेटरों जो फिस्ट किये गए हैं उसके आधार से ज्यादा नहीं होगी थो ब्लास्टर की जो है और लॉक्तिशन हो उसके जो वर्ट लोड है इसके बारे में यह नहीं खतम होता है यह रेलोशन स्थे अपरका जहीं साथ होता है और आज वीडियो भी खतम करते हैं अगला वीडियो जो साट फरर, यह हमने देखा मेंटर मैंस का, हम देखेंगे कोल मैंस का, उसमें साट फरर की क्या ड्यूटी है, क्या क्वालिफिकेशन है, और क्या उसका वर्क लूड है, इस वारे में अम बूद देखेंगे, और उस वीडियो का नाम होगा, माईने एजामनेशन 13, और इजामनेशन स्टेटेजी टू भी तयार है, हो सकता दोनों वीडियो साथ में प्रदस्यत हो जाएं, तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में इतना ही, और अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्स्राइब कर दें, और जो माईनिंग का जो नीडी जो जामनेशन में अपियर हो रहे हैं, उन तक इसको पहुंचाने की किरपा करें, धन्यवाद,